हेलो एवरीवन, मैं नीरज शर्मा आप सभी का ClassNR में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं NIACL में आई हुई वैकेंसीज के बारे में कि आखिर इसमें क्या पोस्ट आया हुआ है, क्या इसके डिटेल्स हैं, कैसे हम इसमें अप्लाई कर सकते हैं और अगर हम, हमारा जो सिलेक्शन इस पोस्ट पर हो जाता है तो हमें क्या चीज़ें मिलने वाली हैं। तो ये सारी डिटेल्स हम लोग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी हम ऐसे वीडियोस लेकर आए तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए देखते हैं कि ये वैकेंसी कहाँ पर आया हुआ है। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं यहाँ पर एक शॉर्ट नोटिस यहाँ पे दिया गया है कि ये वैकेंसी आया हुआ है NICL, इसका मतलब है the new India assurance company limited. इसमें ये वैकेंसी है और जो पोस्ट का नाम है वो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर है, scale 1। Total number of post में बोलो तो यहाँ पर आपको शो हो रहा है कि 450 टोटल नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर दिए गए हैं, जो कि अलग-अलग डिसिप्लिन, इसका मतलब ये अलग-अलग डिपार्टमेंट के लिए यहाँ पर पोस्ट है। इसमें अगर, अ, क्वालिफिकेशन की हम बात करें तो एक कॉमन क्वालिफिकेशन यहाँ पर होता है ग्रेजुएशन, लेकिन आप देख सकते हैं कि अलग-अलग डिपार्टमेंट के लिए भी है। तो इसमें कौन से पोस्ट के लिए क्या एक स्पेशलाइजेशन मांगा गया है, ये सारी डिटेल्स जो है इसके लिए एक अलग से नोटिफिकेशन आएगा, फुल नोटिफिकेशन। जब भी वो वेबसाइट पे आ जाएगा तो हम उसके फुल नोटिफिकेशन के साथ फिर से हम इस चैनल पर मिलेंगे, जहां पर हम आपको बताएंगे कि किस, किस पोस्ट के लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी रखा गया। अब बात करते हैं कि एज लिमिट। एक क्वेश्चन होता है कि क्या हम इसके लिए अपीयर हो सकते हैं या नहीं हो सकते। तो यहाँ पे पहले ही शो कर दिया गया है कि मिनिमम 21 ईयर होना चाहिए और मैक्सिमम 30 ईयर होना चाहिए। लेकिन जो कैंडिडेट होते हैं, रिजर्व कैंडिडेट होते हैं या फिर जो एक्स सर्विसमैन होते हैं, उन्हें इसमें एज रिलैक्सेशन भी मिल, मिल, मिलता है। तो ये सारी चीज़ें भी हमें फुल नोटिफिकेशन में मिलेगा। अब बात करते हैं कि अगर आपका इसमें सिलेक्शन हो जाता है तो आपको कितना सैलरी प्रोवाइड किया जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 80,000 रुपीज़ पर मंथ यहाँ पर आपको टोटल अप्रॉक्स एक सैलरी प्रोवाइड किया जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा एक पैकेज रहेगा आपके लिए। एक गवर्नमेंट संस्था है, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में आपका सिलेक्शन हो जाएगा। सोचिए आपका एक अच्छा खासा कैरियर आपका एक सेट हो जाएगा। अब देखते हैं कि आप इसमें अप्लाई कब से कर सकते हैं। तो 1 अगस्त से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं और 21 अगस्त इसका लास्ट डेट है। इसका फुल नोटिफिकेशन भी आपको 1 अगस्त से मिल जाएगा। 1 अगस्त से आप जो है इसमें अप्लाई भी कर सकते हैं और 1 अगस्त को ही हम इसका फुल नोटिफिकेशन के साथ फिर से मिलेंगे इस चैनल पे, ताकि आपको और भी डिटेल्स कैसे इसमें सिलेक्शन होगा और क्या-क्या आपको किस मेथड से, मतलब इसका मतलब किस किस स्टेप से आप इसमें सेलेक्ट हो सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम फिर से लेकर आएंगे। तो ये था हमारा आज का इन्फॉर्मेशन। आई होप आप सभी लोगों को ये इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा होगा। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को पाने के लिए हमारे चैनल को साथ ही साथ फॉलो भी करते रहिए। Thank you.